इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Acera-D Capsule SR एक संयोजन दवा है जिसका उपयोग गैस्ट्रोओसोफेगल रिफ्लक्स रोग, एसिड रिफ्लक्स और पेप्टिक अल्सर रोग के इलाज के लिए अम्लता के लक्षणों जैसे कि नाराज़गी, पेट दर्द या जलन से राहत देने के लिए किया जाता है। यह एसिड को भी बेअसर करता है और पेट की परेशानी को कम करने के लिए गैस के आसान मार्ग को बढ़ावा देता है। Acera-D Capsule SR को डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में भोजन के बिना लिया जाता है। आपको दी जाने वाली खुराक आपकी स्थिति पर निर्भर करती है और आप दवा के प्रति कैसी प्रतिक्रिया करते हैं। जब तक आपका डॉक्टर सलाह देता है तब तक आपको यह दवा लेते रहना चाहिए। यदि आप बहुत जल्दी इलाज बंद कर देते हैं तो आपके लक्षण वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिति और ख़राब हो सकती है। अपनी स्वास्थ्य सेवा टीम को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं, क्योंकि कुछ इस दवा से प्रभावित हो सकती हैं या प्रभावित हो सकती हैं। सबसे आम दुष्प्रभाव दस्त, पेट दर्द, मुंह में सूखापन, सिरदर्द, पेट फूलना और कमजोरी है। इनमें से अधिकांश अस्थायी हैं और आमतौर पर समय के साथ हल हो जाती हैं। यदि आप इनमें से किसी भी दुष्प्रभाव के बारे में चिंतित हैं तो सीधे अपने चिकित्सक से संपर्क करें। यह दवा चक्कर आना और नींद का कारण हो सकती है, इसलिए जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है, तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता हो। इस दवा को लेते समय शराब पीने से बचें क्योंकि इससे आपकी नींद खराब हो सकती है। जीवनशैली में बदलाव जैसे ठंडा दूध पीना और गर्म चाय, कॉफ़ी, मसालेदार भोजन या चॉकलेट से परहेज करना आपको बेहतर परिणाम प्राप्त करने में मदद कर सकता है। इससे पहले कि आप इस दवा को लेना शुरू करें, अपने चिकित्सक को सूचित करना महत्वपूर्ण है कि क्या आप गुर्दे या जिगर की बीमारी से पीड़ित हैं। आपको अपने डॉक्टर को भी बताना चाहिए कि क्या आप गर्भवती हैं, गर्भावस्था की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।